Dosa खाने का मन है, बताइए ज़रा, चावल और दाल फुलाना भूल गए तो कोई बात नहीं। सर्दियों का मौसम है, चावल दाल फुला दिया, लेकिन डोसे का बैटर ही नहीं फूला अच्छे से, तो कोई बात नहीं। क्यों, आज जो मैं रेसिपी शेयर करने वाली हूँ ना, वो सिर्फ 5 मिनट में बनने वाली है और इसे बनाना बहुत आसान है। जब भी dosa बनाने का मन हो आप आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए dosa बनाने के लिए हम डोसे की मसाले बना लेते हैं। तो मसाले बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है सरसों के तेल और सरसों के तेल को हमें गर्म कर लेना है। जब सरसों के तेल गर्म हो जाएगी तो इसमें हम डाल देंगे राई, यानी कि सरसों। यहाँ पे काला सरसों का हमने इस्तेमाल किया है और इसे थोड़ा चटकने देंगे हम। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे अदरक, और अदरक छोटी कट करके हमें डालना है और ये थोड़ी सी पक जाए तभी हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो प्याज आपको यहाँ पर मीडियम साइज़ की लेनी है और इस तरीके से छोटे कट करके डालना है। तो इसे हम इस तरीके से चला लेंगे ताकि ये कढ़ाई में ना लगे। और इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। जैसा आपको तीखा पसंद हो उस हिसाब से आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन डोसे में थोड़ी सी तीखापन बहुत अच्छी लगती है, तो इसलिए आपको जैसा पसंद हो उस हिसाब से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैं इसमें डाल दूंगी मूंगफली का दाना।
तो मैं
अपनी स्टफिंग में मूंगफली का दाना का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो चना दाल और साथ में उड़द दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टफिंग जो होती है ना, वो आप पर डिपेंड होती है कि आप उसे कितना टेस्टी बनाना चाहते हैं। तो इसमें अब हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। डालने के बाद हम इसे इस तरीके से चला लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। डालने के बाद इसे भी हम चला लेंगे। और प्याज देख सकते हैं अच्छे तरीके से ब्राउन हो चुकी है। तो अब इसमें हम डाल देंगे मैश की हुई या बॉईल की हुई पोटैटो। पोटैटो डालने के बाद हम इसे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले जो है आलू के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि आलू जो है अच्छे तरीके से मसालों के साथ मिक्स हो चुकी है। अब बारी आती है इसमें नमक डालने की। तो नमक जो है वो स्वाद अनुसार हम इसमें डालते हैं। तो आप अगर नए हैं तो थोड़ी सी स्टार्टिंग में नमक डालें, ज़रूरत पड़े तो इसे थोड़ा चख लें। अगर नमक कम है तो आप थोड़ा इसमें नमक और डाल दें। तो बेसिकली इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है और इसमें हम डाल देंगे आमचूर पाउडर, थोड़ा सा और इसे चटपटा बनाने के लिए। इससे भी बहुत अच्छी टेस्ट आएगी डोसे की मसाले को। तो ये देखिए, डोसे की जो मसाले होती है वो थोड़ी सी स्टिकी होती है। तो इसमें हम डाल देंगे पानी। थोड़ा सा पानी आपको डालना है और डालने के बाद आप इसे इस तरीके से चला लें और फ्लेम जो है मीडियम रहेगी, ये चीज़ का भी ध्यान रखना है। तो बस हमारी ये डोसे की मसाले जो है बनकर तैयार है। तो मसाले में आप कड़ी पत्ते का, धनिया का पत्ता का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आप कड़ी पत्ता का इस्तेमाल करें तो जब आप तेल में प्याज डालेंगे उसी टाइम कड़ी पत्ता भी डाल दें। तो मैंने नहीं डाला था तो इसलिए मैं यहाँ पर धनिया पत्ते का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो ये लीजिए, डोसे के मसाले बनकर तैयार है। तो अब बारी आती है डोसे की बैटर बनाने के लिए। तो इसे बनाना बहुत आसान है। मैंने तो आपको पहले ही बता दिया था कि दाल और चावल आपको फुलाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप इसे तुरंत बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है 8 स्लाइस ब्रेड। तो स्लाइस ब्रेड की जो किनारे होते हैं ना, आपको उसे कट करके निकाल लेना है।
तो इसका हम इस्तेमाल नहीं करेंगे डोसे में, इसलिए। तो ये देखिए मैंने इसे कट कर लिया है और जो स्लाइस ब्रेड के ये किनारे है इसे आप फेंके नहीं, इसका इस्तेमाल हो सकता है ब्रेड क्रम्स में, तो इसलिए आप उसे रख लें। तो ब्रेड के किनारे की भी मैं टिप्स बता देती हूँ। आपको उसे धूप में सुखा लेना है और सुखाने के बाद आप उसे मिक्सी ग्राइंडर में पीस लें तो उसकी पाउडर बन जाएगी और वो बन गई ब्रेड क्रम्स। तो ये देखिए हमारी ब्रेड जो है किनारे हमने निकाल लिया था, इसे हमने टुकड़ों में तोड़ लिया है इस तरीके से। तोड़ने के बाद अब इसमें हम डालेंगे कुछ सामान है जिससे हमारी डोसे बनेगी। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप डाला है सूजी, तो माप बना लेना है। आठ ब्रेड लिया है मैंने, तो उसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप सूजी और एक चौथाई कप अब हम इसमें डाल देंगे चावल का आटा। तो ये देखिए ये चावल का आटा है और इसे हम डालेंगे एक चौथाई कप। माप आपको ध्यान रखना है, इससे आपकी dosa जो है बहुत अच्छी बनेगी। और इसमें हम अब डाल देंगे दही। तो दही का हमने इस्तेमाल किया है एक चौथाई कप। तो सूजी और चावल का आटा और दही जो है वो एक चौथाई कप डालेंगे हम, ये चीज़ का ध्यान रखना है। और अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी हमें डबल डालना है, यानी कि एक चौथाई कप का हमने इस्तेमाल किया है तो उसका डबल यानी कि हम आधा कप पानी का इस्तेमाल करेंगे। और डालने के बाद हम इसे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे अब हम मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेंगे। तो हमने मिक्सी ग्राइंडर में इसे पीस लिया है और आप देख सकते हैं डोसे की जो बैटर है बनकर तैयार है और कितनी अच्छे से बनी है, इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। और अब हम इसे एक मिनट तक चम्मच से इस तरीके से फेंट लेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी जो है बहुत परफेक्ट है और इसमें हम बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। तो नमक मैंने इसमें नहीं डाला था, इसलिए मैं अब इसमें नमक डालूंगी और डालने के बाद हम इसे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो नमक जो है पीसने के टाइम जब हम इसकी बैटर बनाएंगे उस टाइम भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारी Instant dosa है, तो डोसे को इंस्टेंट बनाने में काम आएगी इनो। तो यहाँ पर हम एक छोटी चम्मच इनो का इस्तेमाल करेंगे और डालने के बाद हम इसे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए डोसे की बैटर जो है बनकर तैयार है। अब बारी आती है इसे पकाने की। तो dosa आप लोहे की तवा में बना सकते हैं या फिर नॉन स्टिक तवा है तो आप उसमें भी बना सकते हैं। तो रोटी वाली जो तवा है उसे आपको नॉन स्टिक बनाना पड़ता है। तो उसे बनाने के लिए क्या करना होगा, तवे को पहले गर्म कर लेना है, उसमें पानी हमें हाथों से छिड़क देना है। उसके बाद एक कपड़े से पोंछ लेना है और उसमें हम डाल देंगे ऑयल। डालने के बाद तवा में हम इस तरीके से फैला लेंगे तो तवा जो है वो आपकी नॉन स्टिक की बन जाती है और इसमें जो है dosa है बहुत अच्छी बनती है। तो इस तरीके से आप ये टिप्स फॉलो करिएगा तो आपकी जो dosa है वो बहुत अच्छी बनेगी। तो चलिए अब हम डोसे को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम डाल देंगे डोसे की बैटर और डालने के बाद इस तरीके से हम इसे फैला लेंगे। हल्के हाथों से इसे फैलाना है और फ्लेम जो है वो मीडियम हॉट रहेगी, ये चीज़ का ध्यान रखना है। और आप जितना बड़ा dosa का शेप देना चाहते हैं उस हिसाब से आप दे सकते हैं। तो ये देखिए इसे फैलाने के बाद हम इसे पकाएंगे। तो डोसे की ये जो बैटर है ऊपर से अच्छे से वो सूख जाएगी। तो ये चीज़ हमें देखना है, उसमें जब पक जाएगी तो उसके ऊपर हम मसाले डालते हैं।
तो dosa की बैटर इस तरीके से जब सूखने लगेगी तो हम क्या करेंगे, कलछी की सहायता से किनारों को छुड़ाएंगे। तो हल्के हाथों से आपको किनारों को इस तरीके से छुड़ा लेना है। तो आप देख सकते हैं नीचे की साइड की जो dosa है वो अच्छे से पक चुकी है, उसकी जो कलर है वो भी चेंज हो चुकी है। तो इस तरीके से आपको हल्के हाथों से किनारों को छुड़ा लेना। अगर आप न्यू हैं तो एक dosa जो है आपकी ख़राब हो सकती है, लेकिन उसके बाद आपकी जो dosa है एकदम परफेक्ट बनेगी। तो आप इस तरीके से डोसे बनाएंगे तो बहुत अच्छी बनेगी। और ये देखिए हमारी ऊपर की जो वो फोल्ड कर देना है। तो जैसा आपको पसंद है, कोई इस तरीके से करते हैं और या फिर कोई रोल कर देते हैं या फिर कोई इसे ट्रायंगल की शेप दे देते हैं। तो जैसा आपको पसंद है उस तरीके से दे सकते हैं। और इस तरीके से बाकी बचे हुए डोसे आपको बनाना है। बहुत अच्छी बनती है। तो जब भी dosa खाने का मन हो तो आप इस तरीके से Instant dosa बना सकते हैं। चावल और दाल फुलाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और हाँ, लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो ये recipe आप अपने घर वालों को बनाकर खिलाएं और उन्हें खुश करें। तो मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ और कुछ यूनिक recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।